नमस्कार सभी साथियों को मैं अमर आपका स्वागत करता हूँ ट्रेड देटेंड चैनल में दोस्तो इस वीडियो में बात करेंगे 13 अगस्त के लिए इंट्राडे स्टॉक्स की और देखेंगे कि कैसे हम अपनी ट्रेडिंग को इंप्रूब कर सकते हैं आज की वीडियो का स् पार्ट को आपको ट्रेड नहीं करना है आपको अइडेंटिफाई करना है कि कहां पे ट्रेड करना है कहां पे चार्ट में ट्रेड नहीं करना है तो आज की वीडियो में स्पेशल रहेगा कि कैसे हम अइडेंटिफाई करें कि इस पार्ट को हमें ट्रेड नहीं करना है यहा यह दोस्तों शुरू करते हैं आज के पहले चार्ट के साथ, यह इंडिगो का चार्ट है, दीखें वर्टिकल चार्ट को, यानि कि डाइगणल चार्ट को हम ट्रेड करेंगे, हमेशा से कहता है हूँ, और साइडवेस चार्ट को, दीखें जो पार्ट यहाँ पे बन रहा है, स दुबारा उस point को touch नहीं करता है जहां से chart यह बार उपर जाने के बाद उस point को दुबारा टच नहीं करता है ऐसे resistance को आपको identify करना है इस resistance के हलका सा उपर आपको buy का order रखना है तो यहां पे आप buy का order रखते हैं तो देखिए एकदम से chart उपर move हो जाता है और आपका जो stop loss है resistance के नीचे वो hit नहीं होगा ऐसे case में आपका stop loss हिट नहीं होगा और आपको एक stable entry यहाँ पे मिल जाती है अगर आपने आज पहले point पे ही indigo में stable entry ले ली होती तो देखें 9.50 पे यह resistance है रहा हूँ 9.55 पे और आज का high देखें तो 1055 यानि कि 100 points इसमें आज रहते अगर आपने यहाँ पे first resistance पे आज की entry ले ली होती है और 100 shares के साथ भी आप यह दोस्तो trade करते तो आपको 10,000 का profit यहाँ पे हो सकता था 10,000 का profit हो सकता था अगर आप 100 shares के साथ भी यहाँ पे trade करते और first resistance से उपर जब breakout होता है तो इसको buy कर लेते हैं similarly देखिए यहाँ पे resistance आया है आपको थोड़ा draw करके मैं बता देता हूँ यह देखिए यहाँ पे यह resistance इसने face किया है resistance face किया है फिर जब resistance को break कर लेता है जब chart resistance को break कर लेता है तो दोबारा resistance के नीचे नहीं आता है देखिए यहाँ पे resistance था resistance को break किया तो नीचे नहीं आएगा देखिए यहाँ पे resistance को hit किया फिर resistance को break कर लिया तो chart resistance के नीचे दोबारा नहीं आने वाला है तो आपको identify करना है ऐसे resistance points को जहां पे आप buy कर सकें resistance के उपर buy कर सकें और जहां से आपको एक stable entry मिल जाए चार्ट में जिससे कि आपका profit intraday में काफी अच्छा हो जाए दोस्तों चली अगले चार्ट पे चलते हैं PVR ने भी आज काफी gain किया है लेकिन हमारे लिए यहाँ पे learning क्या है PVR के चार्ट में हमारे लिए यहाँ पे learning है कि इस part को हमें trade नहीं करना है यानि कि देखे अगर आपने साड़े ग्यारा के बाद आज 11.30 के बाद अगर आज आपने PVR को trade किया है तो आपने उसमें कुछ भी profit नहीं कमाया होगा और 100% तो नहीं कहूंगा 99% chances हैं कि आपका जो है वहाँ पे stop loss हिट हो गया होगा देखे इस box को देखे आपके लिए इसमें कुछ भी नहीं है कोई reward आपके लिए नहीं है इस box में तो ऐसे part को chart के ऐसे part को दोस्तों हम trade नहीं करेंगे हम सिर्फ यहाँ पे diagonal trade करेंगे कि जब chart जो है diagonal move कर रहा है vertical move कर रहा है ऐसे part को हम trade करेंगे और आपको मैंने बताया है कि ऐसे part में कहाँ पे entry लेंगे जहां resistance से breakout हो रहा है उपर की तरफ resistance से उपर breakout हो रहा है दुबारा chart नीचे नहीं आता है resistance से इस case में आपका stop loss hit नहीं होता है दोस्तों तो ऐसे part को हम trade नहीं करेंगे किस part को जब sideways में chart चलता है sideways में जब chart चलता है तो ऐसे part को हम trade नहीं करेंगे अगले chart पे दोस्तों चलते है HCL Technologies का यह chart है same condition में आपको समझा रहा हूं आज यहां पे देखिए एक और entry point है जो moving average से bounce होता है जब chart moving average से bounce होता है तो वहाँ पे आप entry ले सकते हैं moving average से जब chart bounce होता है एक तो वहाँ पे entry ले सकते हैं एक चीज़ मैंने समझाई, जब एक ही point को बार बार हिट कर रहा है, तो वहाँ पे भी आप entry ले सकते हैं, इस तरीके से आप entry ले सकते हैं, bull chart में, bullish chart में आप इस तरीके से entry ले सकते हैं, और अपना profit दोस्तों बढ़ा सकते हैं, देखिए आज एक हमारी call रही थी, mentor group के telegram channel मे जो हमारा private telegram group है, premium group है जो हमारा, उसमें मैं आपको अपना logic share करता हूँ, देखिए पहले दिखा देता हूँ आपको, यह हमारा mentor group है, TTT mentor group, यह premium group है हमारा, इसमें आज call रही थी कि reliance अगर 2120 से bounce करता है, तो यहाँ पे upside के chances हैं, 942 पे देखिए, morning में ही यह मैंने trade suggest किया देखिए, यह मेरा logic था कि, यहाँ पे देखिए, एक demand zone बनता जा रहा है, और यहाँ से chart नीचे नहीं जाने वाला है, मुझे नहीं लगता है, यहाँ पे chart नीचे जाने वाला था, तो यहाँ से, मैंने call दिया, 2120 पे अगर यह bounce होता है, 2120 से अगर यह bounce होता है, तो उपर जा सकता है, और 2140 से भी यह उपर गया है, 2145 तक यह गया है, 2120 से, तो 25 points यहाँ पे बनते हैं, अगर आप futures में इसको trade करते हैं, तो 500 shares के साथ देखिए, 12,000 का profit यहाँ पे आपको हो सकता था, दोस्तों अगर आप भी mentor group को join करना चाहते हैं, हमारे premium group को join करना चाहते हैं, त तो आपको इतना करना है कि description में दिये गए link से, description में दिये गए link से DMAT account open करना है, कोई भी fees नहीं है हमारे mentor group की, description में दिये गए link से आपको DMAT account open करना है, और मैं आपको बता दू कि अब stocks में फिलाल free account opening चल रही है, 15 अगस तक, आपको कोई brokerage नहीं लगने वाला है 30 days तक, free DM account और आपको free course भी मिलने वाले है beginners के लिए, तो आज ही अपना आप stocks में account open कराएं, नीचे दिये गए description में जो link दिये गए हैं, उनसे आप account open कराएं, हमें inform करें और आपको mentor group में शामिल कर लिये जाएगा, mentor group में आपको quarterly एक training भी मिलेगी और live market में आपको support भी रहेगा दो जैसे कि आज reliance में हमने 20 points यहाँ पे book की हैं दोस्तों, यह bank nifty का chart है, bank nifty का chart आज देख लेते हैं, पहले भी मैंने आपको कहा था कि 23,000 यहाँ पे जा सकता है chart, अगर यह यहाँ पे जो फर्स पॉइंट पे जो resistance इसने face करना है, यह जो candle है जहाँ से reject हुआ था, इसका high है 22,346, तो यहाँ पे अगर यह 22,350 को क्रोस कर लेता है, 22,350 को यहाँ पे क्रोस कर लेता है, तो इसके लिए next जो रहेगा target, वो रहेगा 23,100, यानि कि अगर यह इस resistance को क्रोस कर लेता है, support बना लेता है, तो यह यहाँ पे जाने के इसके chances रह सकते हैं, 23,100 पे, 22,350 को क्रोस कर सब्सक्राइब कीजिए मेरा भी मॉटिवेशन इससे वड़ता है और बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप अपडेटिड रहें सभी वीडियोस में नेक्स जो चार्ट है दोस्तों यह डावर इंडिया का है डावर इंडिया में देखी कैसे यहां पे देखी मैं यहां से आपको समझाता हूँ कि यह एक सप्लाई जोन यहां पे बना है तो सप्लाई जोन से कैसे चार्ट यहां पे रिजेक्ट हो जाता है देखी कैसे चार्ट 5 तक ठीक है 4.95 तक आप इसे यहाँ पे short कर सकते हैं एक short की opportunity बन सकती है 4.95 तक यहाँ पे एक supply zone बन रहा है और यह एक दो session में possible है कि ऐसा नहीं कि कल ही आपको यह मिल जाएगा तो आप इसको अपनी watch list में रख सकते हैं और मुका मिलते ही इसको short कर सकते हैं दोस्तों अपने financial advisor से जरूर consult करें सभी views मेरे personal है educational purpose के लिए हैं आप ही अपने trade के लिए responsible हैं यह channel responsible नहीं है आपके trades के लिए चलिए आगे चलते हैं बंदन bank का chart देख लेते हैं बंदन bank में देखिए किस तरह से यह support को बार-बार hit करता जा रहा है एक support को देखिए किस तरह से बार-बार hit करता जा रहा है और lower high बनाता जा रहा है तो यहां से यह अगर break होता है अगर break होता है यहां से यह support तो 295 के नीचे इसको short किया जा सकता है और 292 तक इसको short किया जा सकता है 295 से नीचे 292 तक इसको यहाँ पर short किया जा सकता है next chart है दोस्तों मननपुरम का इस chart में दिखिए जो important level है वो है 156 का जो यह candles यहाँ से बार-बार जो reject हो रही है अगर यह 156 को break कर लेता है 156 को break कर लेता है तो आप लोग short करेंगे 158 तक 156 से उपर 158 तक और अगर reject हो जाता है 156 पे 156 पे reject हो जाता है 154 तक यहाँ पर एक short बनेगा otherwise long करेंगे 156 से उपर 158 तक आपको देखना क्या है कि क्या यह इसको अपना support बनाता है क्या यह इसको support बनाता रे-test करता है इसको और फिर यहां से ऐसे लोंग रहेगा इस situation में अदर्वाइस अगर यहां से reject हो जाता है तो यहां पर situation में short रहने वाला है दीखें मैं इसको conclude कर देता हूँ सबी को उससे पहले बताना चाहूँगा कि अगर आप telegram channel हमारा join करना चाहते हैं अगर आप join करना चाहते हैं दोस्तों तो description में link दिया हुआ है description में link दिया हुआ है telegram channel का जरूर join करें बहुत helpful रहेगा आपके लिए market time में live market में बहुत support आपको मिलने वाला है चलिए मैं आपको बता देता हूँ conclude कर देता हूँ दाबर में short possible हो सकता है 500 to 499 बंधन bank 295 से नीचे जाता है तो एक fresh यहाँ पर downside की lag एक शुरू कर सकता है जिसमें आप short कर सकते है 295 to 292 मननपुरम में 156 जो है important level है इससे उपर chart settle होता है तो long कीजिए reject होता है तो short कीजिए फिर से आपको याद दिला दूँ कि upstocks में account opening free है बहुत सारे benefits मिल रहे है साथ ही सबसे बड़ा benefit आपको मिलता है mentor group की membership आपको यहाँ पर मिल जाती है अगर आप upstocks में नीचे दिये गए link से description में link दिया हुआ उससे आप account opening करते हैं तो अगर आप zerodha या angel blocking में भी account open कराना चाहते है zerodha या angel blocking में आप account open कराना चाहते है तो उसका भी link नीचे दिया गया है कोई भी fees नहीं है हमारे premium group की premium group में देखिए आज भी लोगों ने अच्छा profit बनाया है reliance में कोई भी fees हम नहीं लेते है premium group की सिर्फ आपको referral account open करना है और lifetime आपके लिए ये free रहने वाला है दोस्तो trade the trend की वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद